आप में से कई सारे लोग परेशान हैं, कमेंट सेक्शन में भी कई बार पूछ चुके हैं और कई सारे मैसेजेस भी कर रहे हैं आप लोग फेसबुक ग्रुप पे भी और कई जगहों पर। देखिए, पेट का कोई रिज़ल्ट डिक्लेयर नहीं होगा, पेट का स्कोर कार्ड जारी होगा। सबसे पहली बात तो आपके पेट में एक नंबर हो, चाहे सौ नंबर हो, चाहे ज़ीरो नंबर हो, स्कोर कार्ड जारी होगा और सभी का जारी होगा। जिसने भी परीक्षा दी है, जिसने पेट एग्ज़ाम दिया है, ओएमआर में उससे कोई गलती नहीं हुई है भरने में, उनका सबका स्कोर कार्ड जारी होगा, रिजल्ट नहीं जारी होगा। इसके पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था, ये वीडियो बनाया था इस थंबनेल से मैंने इसके पहले, इसमें सारी चीज़ें मैंने क्लियर की थी कि पेट का कोई कट ऑफ या पेट का कोई रिजल्ट वगैरह नहीं जारी होगा, लेखपाल में कैसे चयन ये वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो मैं लिंक बट आई बटन में और लिंक में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहाँ से ज़रूर देख लीजिएगा अगर ये वीडियो नहीं देखा तो। इसमें मैंने यही बताया था कि कोई पेट का कोई लिंक कट ऑफ या ऐसा कोई उसका इस रिज़ल्ट नहीं आएगा, क्योंकि पेट जो है एक एलिजिबिलिटी टेस्ट है, एक अर्हता परीक्षा कह लीजिए, वो कोई किसी पद के लिए कोई प्रारंभिक परीक्षा नहीं है जिसका कोई रिजल्ट जारी होगा, ठीक है। तो पेट का स्कोर कार्ड जारी होगा, स्कोर कार्ड जारी होने के बाद आपका लेखपाल का विज्ञापन जारी हो जाएगा, ठीक है। अब स्कोर, अब देखिए लेखपाल का विज्ञापन जारी करने के लिए और स्कोर कार्ड के लिए इसी संबंध में कल मतलब सैटरडे को upsssc में एक मीटिंग हुई थी कि इसको कैसे किया जाए। अब उनके, उनके पास दिक्कत ये है कि पहले स्कोर कार्ड जारी करें तब लेखपाल का विज्ञापन जारी करें, या लेखपाल का विज्ञापन पहले जारी कर दें, स्कोर कार्ड बाद में जारी होता रहेगा, क्योंकि लेखपाल का जो मुख्य परीक्षा है वो आपकी नवंबर में ही प्रस्तावित है। यदि स्कोर कार्ड पहले जारी होता है, इस अगर, अगर यदि लेखपाल का विज्ञापन पहले आता है तो सभी लोग फॉर्म भर सकेंगे, लेकिन मेंस के लिए उन्हीं को बुलाया जाएगा जिनके स्कोर ठीक ठाक होंगे। मतलब क्या स्कोर रहेगा, कैसे होगा, वो मैं आज शाम की वीडियो में बता दूंगा कैसे होगा, क्योंकि अभी एक सर्वे चल रहा है ग्रुप पे भी, अगर आपने उस सर्वे में भाग नहीं लिया है, उसमें अपने नंबर नहीं बताए हैं, तो हमारा टेलीग्राम चैनल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे सर्वे चल रहा है, वहाँ पे कई सारे लोग, कई हज़ार लोगों ने वहाँ पे सर्वे में पार्टिसिपेट किया है, तो एक अनुमान के तहत देखेंगे कि कितने लोगों के कितने नंबर हैं, तो उस हिसाब से बताएंगे। तो इसीलिए एक मीटिंग हुई थी जो है कि कैसे क्या चीज़ें रहेंगी। और लेखपाल का मैंने आपको सब कुछ इस वीडियो में बताया था, ये जो थंबनेल आप देख रहे हैं इस वीडियो में मैंने आपको सब कुछ बताया है कि लेखपाल का सिलेबस क्या रहेगा, कैसे उसमें चयन होगा, कैसे पीटीएम कितने अंक बन रहे हैं, तो तैयारी में लग जाएगी। मतलब इसमें मैं इस वीडियो में मैंने सारी चीज़ें बताई थी। इस वीडियो थोड़ा लेंदी था लेकिन सारी डिटेल थी कि लेखपाल में क्या है, ट्रिपल सी ज़रूरी है कि नहीं, सारी चीज़ ये वीडियो आप ज़रूर देख लीजिए। मैं आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा, ठीक है। तो यही चीज़ों पे upsssc की बैठक हुई थी। उन अध्यक्ष ने यही निर्देश दिया है कि पेट का स्कोर कार्ड जितनी जल्दी से जल्दी हो सकता है इसी महीने जारी करिए। इसी महीने का मतलब ये है कि इस महीने के लास्ट वीक में पेट का स्कोर कार्ड जारी हो जाएगा और उसके बाद लेखपाल का विज्ञापन। यदि लेखपाल का विज्ञापन पहले जारी होता है तो सभी लोग आवेदन कर सकेंगे, और यदि स्कोर कार्ड जारी हो जल्दी हो पाएगा, स्कोर कार्ड जारी होने में देर नहीं होगी, तो लेखपाल का विज्ञापन उसके बाद जारी करेगा आयोग। तो उसमें लिख देगा कि इतने इतने अगर आपके स्कोर हैं इस इस कैटेगरी में, तभी आप लेखपाल के लिए आवेदन कर सकते हैं मुख्य परीक्षा के लिए। यदि पहले ही लेखपाल का विज्ञापन जारी होगा तो जब आपकी मुख्य परीक्षा के एडमिट कार्ड्स आएंगे तो उसमें उन्हीं को एडमिट कार्ड जारी होंगे जिनके नंबर सेफ होंगे, मतलब जो उस क्राइटेरिया में आ रहे होंगे, मतलब जैसे जैसे साठ सत्तर नंबर है तो उन्हीं को ही मेंस के लिए बुलाया जाएगा। कितने नंबर वालों को मेंस के लिए बुलाया जाएगा, कैसे क्या चीज़ें रहेंगी, कितने लोगों ने परीक्षा पिट के दी है, कितने लोगों को बुलाया जाएगा, वो सारा चीज़ मैं आज शाम की वीडियो में आपको बताने का प्रयास ज़रूर करूँगा अपने स्तर से। अभी एक सर्वे चल रहा है, उसमें देखते हैं क्या रिजल्ट आता है, कैसा आता है। तो हमारा टेलीग्राम चैनल आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे शाम की वीडियो में, जिसमें मैं बताऊंगा कि कैसे क्या चीज़ें रहेंगी, कितने स्कोर सेफ है लेखपाल के लिए, कितने लोगों को बुलाया जा सकता है, क्योंकि सात सात आठ हज़ार पद हैं तो कितने लोगों को बुलाया जाएगा उसको स्कोर के हिसाब से देख के, क्योंकि अध्यक्ष महोदय ने बोला कि पंद्रह से बीस गुना लोगों को बुलाया जाएगा, लेकिन मेरे हिसाब से वो भी कम ही पड़ेगा, क्योंकि उस हिसाब से तो एक ही दो लाख लोग हो पाएंगे। तो देखते हैं कैसा क्या चीज़ें रहती हैं। शाम के वीडियो में मिलते हैं आप सभी से। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और एक ज़रूरी सूचना आप सभी के लिए, अगर आपने गवर्नमेंट जॉब्स यूपी का एंड्रॉयड ऐप अभी तक नहीं डाउनलोड किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से एंड्रॉयड ऐप हमारा ज़रूर डाउनलोड कीजिए। वहाँ पे आपको सारी अपडेट सबसे पहले आपके मोबाइल पे मिलती हैं, तो एक बार ज़रूर डाउनलोड करके देखिए ऐप को, और जो भी आपके सजेशन हो, फीडबैक हो, वो हमें ज़रूर दीजिएगा। आप सभी का वीडियो यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।